नमस्कार दोस्तों, भगवान आपसे एक भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ मनोकामनाएँ पूरी हो। सबसे पहले यहाँ पर फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त किया जाएगा। तो देख सकेंगे कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को रिप्रेजेंट करती है, लेकिन लिटिल फिंगर बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट है बाकी फिंगर से, जो व्यक्ति को ब्रेव और ब्रॉड माइंडेड पर्सनैलिटी देती है। बहुत ज़्यादा जुनूनी, हिम्मत, हौसला बुलंद किस्म का यह व्यक्तित्व देता है, जिसके कारण ऐसे जातक अपने दम से बहुत ज़्यादा सफल होते हुए देखने को मिलते हैं। आदत में होता है किसी से दब के नहीं रहना, बहुत ज़्यादा किसी की सुन के नहीं चलना, अपने अनुसार ही अत्यधिक निर्णय लेना, काम करना। इसलिए ऐसे जातकों का बहुत ज़्यादा ग्रोथ करियर स्टेबल होने के बाद देखने को मिलता है, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन फाइनेंशियल फ्रीडम व्यक्ति को बहुत अच्छा देता है। और जब फाइनेंशियली स्टेबल हो जाते हैं तब लाइफ में हर स्पैन को लेकर के इस तरह का कॉम्बिनेशन ग्रोथ देता है। बुध जो है हमारा थिंकिंग प्रोसेस है, डिसीजन टेकिंग स्किल्स है, हमारी नॉलेज है, इन्फॉर्मेशन है, लाइफ में हम किस तरीके से सोच पा रहे हैं, क्या काम कर पा रहे हैं, ये सब बुध हमें बतलाते हैं। और जब ये बाकी फिंगर पे डिपेंडेंट ना हो या अलग हो जाए तो ऐसे जातक सुनते सबकी हैं, करते अपने मन की हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़िद्दी देखने को मिलते हैं। जो सोचेंगे ठानेंगे वो निश्चित रूप से कर दिखाएंगे, क्योंकि बुध का तो बल आ रहा है, लेकिन जो शॉर्ट फिंगर है वो भी इनको एक डोमिनेटिंग नेचर देगी। इसलिए ऐसे जातक अपने अनुसार जीवन जीना, अपने अनुसार कोई भी काम करना पसंद करते हैं। इसलिए आप जैसे जातक अपने ऊपर जितना ज़्यादा मेहनत करें, अपने ज्ञान पर, योग्यता पर, आने वाले कल को लेकर के जो प्लानिंग्स है, तो ये कॉम्बिनेशन आपको निश्चित रूप से सफल बनाएगा। और आपके हथेली में मून luck line भी है और दूसरा सेल्फ मेड luck line भी डेवलप होना शुरू हो रही है। तो आपका मेहनत कर्म बेकार नहीं जाएगा, लेकिन कभी भी आपको बेचैनी, हड़बड़ी, बिना सोचे समझे कोई भी निर्णय लेना या बात करने से बचना चाहिए। इन सारी चीज़ों से, बहुत ज़्यादा हड़बड़ी, जल्दबाजी जैसी चीज़ों से यह नुकसान देता हुआ देखने को मिलता है। यहाँ पर लिटिल फिंगर के बाद में थर्ड फिंगर का झुकाव शनि की तरफ होने के कारण बहुत ज़्यादा ध्यान वर्तमान स्थिति में देखने को मिलता है। भविष्य आपका बहुत अच्छा है, निश्चित आप इस विषय में रहिए और पूरा का पूरा निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि यहाँ पर आपके जो सूर्य की स्थिति है वो हर विषय को लेकर के बहुत मजबूत हो रही है। बहुत सारी रेखाएं हैं यहाँ पर, लेकिन जो स्क्वायर का साइन यहाँ सूर्य पे बन गया है ये आपको लाइफ में प्रोटेक्शन देने वाला है, जिसमें आपका नाम, सम्मान सब कुछ बढ़ेगा। प्रश्न था आपका कि इस तरीके का नाम कमाना है कि नाम से काम हो जाए, तो वो स्थिति आपके जीवन में निश्चित रूप से हो जाएगी। सरकारी नौकरी की आप तैयारी कर रहे हैं, सिर्फ एक प्रॉब्लम यहाँ पर दिखी है कि आपका माइंड में स्टेबिलिटी नहीं है। बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड के फॉर्मेशन बात-बात पे मेंटल स्ट्रेस देते हैं, और ये चीज़ हो इसलिए रहा है क्योंकि यहाँ पर आप जो लूप का चंद्रमा पे कॉम्बिनेशन देख रहे हैं, ये कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा सोचने पे व्यक्ति को मजबूर करता है।
इसीलिए इस कंडीशन में आप जैसे जातक अगर रिसर्च कर रहे हैं, रेगुलर प्रैक्टिसेस करें अपने एजुकेशन को लेकर के, किसी तरह का स्किल स्पेशलाइजेशन डेवलप करें, तो ये कॉम्बिनेशन, ये लूप आपको extreme success, extreme in depth knowledge देगा। लेकिन अगर ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग या छोटी-छोटी बातों को लेकर के आप अगर पकड़ के बैठे अर्थात, तो मेंटल टेंशन, प्रेशर, एंजाइटी जैसी चीज़ें ये लगातार देता रहेगा। इसीलिए आपको अपने किसी भी तरह के नेगेटिविटीज़ को इग्नोर करते आना चाहिए और लॉन्ग टर्म विजन गोल रख करके अगर आप काम करेंगे तो ये सूर्य निश्चित रूप से आपको सरकारी नौकरी और उच्च पद दे देने वाले रहेंगे। कारण ये भी है कि आपकी जो थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ है, फर्स्ट फिंगर की लेंथ अच्छी है और जुपिटर माउंट भी अच्छा खासा मौजूद है, जिसके कारण ऐसे जातक अपने ज्ञान का उपयोग अच्छे से कर पाते हैं और किसी भी क्षेत्र में बड़े पद पर विराजमान हो पाते हैं, क्योंकि जिम्मेदारी से कभी भी नहीं भागते हैं, हिम्मती होते हैं और ज्ञानवर्धक देखने को मिलते हैं। इन तीनों का यूटिलाइजेशन जब हो जाता है तो automatically upgradation, promotion, growth career में मिल जाती है। तो यहाँ पर जुपिटर आपको बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बनाएंगे, इसीलिए आप अपने विषय में जितने ज़्यादा स्ट्रिक्ट रहेंगे, रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, चीज़ों को सीरियसली अपने विषय में लेकर के चलेंगे, अपने गोल को लेकर के सीरियस होते जाएंगे, तो ये जुपिटर आपको जीवन में सब समृद्धि सुख दे सकने में सक्षम रहेंगे। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखा आपके मित्रतापूर्वक स्वभाव का चिन्ह है। आप हर तरह के लोग, हर तरह के वातावरण में सरलता से ढल सकने में या समय परिस्थिति को अपने अनुसार भी ढाल सकने में सक्षम है। गुरु की उंगली पे सिर्फ आड़ी रेखा देखी है, शनि पर थोड़ी सी है, बाकी इसके अलावा कहीं भी नहीं है। तो ये बहुत ज़्यादा मित्रता, फ्रेंडली, काइंडली नेचर डेवलप करता है और फिंगर के नोट्स अभी डेवलप हो ही रहे हैं, तो समय के साथ साथ और ज़्यादा स्पष्टवादिता आपके व्यक्तित्व में आ जाएगा। और शनि का ऊपर गुरु की उंगली का भी झुकाव है, तो आध्यात्मिक धार्मिक रुचि यह बहुत अच्छा देने वाले हैं आपको। फेलेंजस और आपका इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, थोड़ा सा और अगर आप फिजिकल एक्टिविटी अपना बढ़ाएंगे, जैसे कोई भी शारीरिक श्रम के ऊपर दिन प्रतिदिन ध्यान देंगे, तो ये जो वरीज लाइन हमें इतनी सारी दिख रही है, ये सब के सब खत्म होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि मंगल की एनर्जी जब बढ़ती है तो वो लाइफ में हेल्थ को भी अच्छा करते हैं और फोकस को भी बहुत अच्छा बढ़ा देते हैं। तो जैसे आपको जॉब को लेकर के फोकस है, फैमिली को सुख देना है, इस विषय पे ध्यान है, ये सभी स्थितियां ये जीवन में अच्छा कर देंगे। तो शारीरिक श्रम के लिए योगा, प्राणायाम, एक्सरसाइज का सहारा निश्चित रूप से लेवें। थंब का जो साइज़ है वो शॉर्ट है, तो टू द पॉइंट बात करना, इंस्टेंट डिसीजन लेना, स्ट्रेट फॉरवर्ड टाइप का नेचर यह देता है। और यव का चिन्ह भी यहाँ पर डेवलप हो रहा है, तो इंट्यूशन को यह डेवलप आपके करेगा। जितना ज़्यादा आप ध्यान करेंगे, अपने अंदर जाएंगे, थोड़ा सा आइसोलेशन में रहेंगे, ये साइन डेवलप होने के कारण आप अपने स्किल, आप अपने टैलेंट को डेवलप कर सकेंगे और अपनी योग्यता इस, इस तौर तरीके से बढ़ा सकेंगे कि जैसा आप सोच रहे हैं, चाह रहे हैं, वो सब होने शुरू हो जाएगा।
जो भी व्यक्ति बहुत स्पिरिचुअल ग्रोथ करते हैं, बहुत ज़्यादा सुख सुविधा जीवन में अर्जित कर सकते हैं, तो यव का चिन्ह निश्चित रूप से आता है। वही सेकंड फेलेंज पर सीधी खड़ी रेखा तर्क वितर्क बहुत अच्छा बनाता है, अपनी बात मनवाने की पूरी क्षमता इस तरीके का सेकंड फेलेंज और मरकरी पे मल्टीपल लाइंस, कन्विंसिंग स्किल, ये सब कॉम्बिनेशन ही बहुत अच्छी देता है। एक बार करियर आप जैसे जातकों का शुरू होता है तो कंटिन्यूस प्रोग्रेस हो जाता है लाइफ में। पाम का जो स्ट्रक्चर है वो रेक्टेंगुलर है, जिसके तहत शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत अच्छे से कर पाएंगे। लोअर जोन आपका एक्टिव है तो इंस्पिरेशन मोटिवेशन अच्छा रहेगा। अपर जोन भी एक्टिव है तो प्रॉपर प्लानिंग को एग्जीक्यूट कर पाने में भी आप सक्षम रहेंगे। सबकॉन्शियस जोन ज़्यादा एक्टिव है तो जितना ज़्यादा अपने मन की या अपने हृदय या अपने आप की सुनेंगे उतना ज़्यादा भला आपका हर विषय को लेकर के होता चला जाएगा। जुपिटर माउंट आपका अच्छा खासा एक्टिव है, जिसके कारण ये लीडरशिप क्वालिटी, टीचिंग क्वालिटीज़, दूसरों को अपने अनुसार काम करवाने जैसी योग्यताओं को निखारता है। अब इसके ऊपर जब भी आड़ी रेखाएं ज़्यादा देखने को मिलती है तो बहुत दयालु, कृपालु, दूसरों का मददगार, ईश्वर के निकटतम यह व्यक्ति को लेकर के जाता है। इसलिए इस कंडीशन में और देवदूत रेखा के अतिरिक्त हमेशा इंसान के ऊपर अदृश्य शक्तियों का सहारा पाया जाता है। आप जैसे जातक जितना ज़्यादा अच्छी नीयत रखें, दूसरों का भला करें, दूसरों के काम आए, परमात्मा अपना रूप कहीं ना कहीं आप जैसे जातकों को दिखाना शुरू कर देते हैं। एक तो ये कॉम्बिनेशन हुआ और दूसरा यव का चिन्ह। आप जैसे जातक की कही गई बातें भी सत्य होने दूसरों के लिए लग जाती है, लेकिन उतना बल, उतना रिद्धि सिद्धि, उतना अच्छा नियत पहले लाना ज़रूरी होता है। अब जैसे गुरु के ऊपर आड़ी रेखा है, ये arrange marriage and success after marriage का पहला कॉम्बिनेशन है। दूसरा moon luck line success after marriage का सेकंड कॉम्बिनेशन है और तीसरा आपके पाम में सपोर्टिव लाइंस। ये सब इंडिकेट कर रहा है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड, लॉयल, सपोर्टिव देखने को मिलेंगे और सारे तरह के फ्रीडम और सक्सेस में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करते हुए पाए जाएंगे। अगर हम यूनियन लाइन को भी देखें तो आपकी यूनियन लाइन की कंडीशन ऐसी है जिसमें रेखा सीधे जाके हल्के से डिक्लाइन हुई है, तो पार्टनर हल्के से डोमिनेटिंग या पावर में देखने को मिल सकते हैं। उल्टा आपका भी उनके लिए डिवोशन, डेडिकेशन बहुत अच्छा रहेगा। पर इस तरह की मरकरी माउंट के ऊपर यूनियन लाइन का होना एक बहुत सफल जीवन शैली को शादी के तत्पश्चात दर्शाता है। अगर हम मैरिड लाइफ की बात करें कि आपका मैरिज कब तक होने की योग है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपकी जो मेजर सपोर्टिव लाइंस एक्टिव हो रही हैं वो अप्रोक्सीमेटली 28 और 9 के मिड में हो रही हैं। तो इस पीरियड में मैरिज आपका होना है और इसके पहले ही आपकी मरकरी लाइन पाम से निकल रही है जो अर्निंग कैपेबिलिटी इंक्रीज करती है और ये सब रेखाएं अप्रॉक्स 27, 29, 30 और 31 में निकल रही है, यानी आपके जॉब लगने के चांसेस डेढ़ साल के अतिरिक्त बहुत अच्छे हैं। आपकी अगर सूर्य की स्थिति अच्छी हो गई और मस्तिष्क रेखा की स्थिति और अच्छी हो गई तो।
जुपिटर माउंट के ऊपर में अभी कोई स्पेसिफिक और साइन बन नहीं रहा है, लेकिन समय के साथ में अगर इधर रेक्टेंगल स्क्वायर जैसा साइन बन जाता है तो ये एक्सट्रीम विजडम, सक्सेस और बहुत ज़्यादा पावर पोजीशन आपको देगा, बहुत बड़े पद पर ले जाएगा। ये चिन्ह उन्हीं लोगों के हाथ में आता है जो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं अध्ययन पढ़ाई लिखाई में, अपनी योग्यताओं को लगातार निखारते हैं, धर्म का पालन करके चलने वाले देखने को मिलते हैं और माता पिता के जो अच्छे सेवक होते हैं उनके हथेली में ये चिन्ह आता है जो सिक्योरिटी हर विषय को लेकर के लाइफ में देता है। तो यहाँ पर ये चिन्ह मजबूत करना है तो इन सब सजेशंस पे आप चलिए। शनि की स्थिति में एक तो यहाँ पर फिश जैसा सिंबल जब भी बनता है तो ये कॉम्बिनेशन व्यक्ति को बहुत ज़्यादा धार्मिक, आध्यात्मिक और ये जो रहस्यमय विद्याएं होती है इसमें रुचि के साथ में माहिर भी बना देता है। ऐसे जातक इतना इन डेप्थ नॉलेज गेन कर लेते हैं समय के साथ में या अपनी रुचि के हिसाब से कि एज अ प्रोफेशन भी ऑकल्ट में काम करते हुए देखने को मिल जाते हैं। बट मोर ओवर ये कॉम्बिनेशन धर्म का पालन, धर्म से चलने के द्वारा असीमित सफलताओं को दर्शाता है। स्क्वायर जैसा चिन्ह जो चिन्ह है वो मोस्ट प्रोबेबली एक्सीडेंट से बचाता है व्यक्ति को। मेजर घटना, दुर्घटना, बाल बाल बचना, ये सारी स्थिति इसी चिन्ह के कारण आती है। जब भी अपने से छोटे लोगों की मदद करते हैं या न्याय हमेशा करते हुए पाए जाते हैं, न्यायाधीश जो व्यक्ति देखने को मिलते हैं, तो इस तरह के सकारात्मक चिन्ह आते हैं। ये शनि की स्थिति को मजबूत करता है। और आपकी भाग्य रेखा के ऊपर हम देखें, आपकी भाग्य रेखा मस्तिष्क रेखा पर रुकी है और परिवर्तित होकर के आगे चली है। तो कंटिन्यू आप जॉब कभी भी नहीं करेंगे, आप अपना इंडिपेंडेंट अलग से अपना कोई प्रोफेशन तकरीबन थर्टी फोर फाइव के बाद में करते हुए देखने को भी मिलेंगे। इसके बाद में शनि की स्थिति ओवरऑल अच्छी है तो आपका मेहनत, कर्म, प्रयत्न, प्रयास बेकार नहीं जाएगा, जिसका सिग्निफिकेंस आपकी प्रोग्रेस लाइन भी अब यहाँ पर डेवलप होने लग रही है कि आपकी मेहनत से, आपके कर्म से आप वो वो चीज़ें हासिल करेंगे जो आपके हक में ना भी थी या उम्मीदों से परे थी। इस तरह की भाग्य रेखा को सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं। इसके बाद में सूर्य की स्थिति में जब भी रेखाएं नीचे की तरफ से त्रिशूल हो जाए, ऊपर की तरफ से मल्टीपल बायफोर्क हो जाए, तो ऊपर की तरफ से होना तो बहुत अच्छा माना जाता है कि ऐसे जातक अनेक माध्यम से नाम, सम्मान, पैसा या पैसे का अच्छा उपयोग कर पाने में सक्षम हो जाते हैं। कभी भी पैसों की सुख सुविधा की कमी नहीं होती, ये ऐसा सूर्य का मजबूत चिन्ह है। लेकिन नीचे की तरफ मल्टीपल लाइन्स हो तो बहुत फोकस में कमी देता है, जैसे हर क्षेत्र में हाथ आजमाना, हर तरह का काम एक समय पर कर लेना, हर तरह की बातों में इंगेजमेंट अपना रखने लगना, जिसके कारण सूर्य की ऊर्जा क्षीण होती है। फोकस में कमी होना, लगातार कोई काम नहीं कर पाना, बार बार कार्यों में रुकावट आना, बार बार मन बदलना, बोरिंग किसी भी काम में जल्दी होने लगना, ये चीज़ में अगर आपने सुधार किया तो ये जो स्क्वायर का साइन हम देख रहे हैं ये कॉम्बिनेशन आपको नेम रिस्पेक्ट सक्सेस और सिक्योर्ड गवर्नमेंट जॉब दे सकने में सक्षम हो जाएगा, क्योंकि इस चिन्ह को बल मिल जाएगा। दूसरा एक जो ग्रेट रेक्टेंगल का फॉर्मेशन यहाँ पर बन रहा है, ये और जब मजबूती से आएगा तो प्रॉपर्टी, प्रॉस्पेरिटी और ना जाने कि, किस किस तरह की सफलताएं आपको जीवन में बहुत कम उम्र में मिल जाए, ये यहाँ पर अभी जज ही नहीं कर सकते। आउटर मार्स से जब सन लाइन का कनेक्शन होता है तो चरित्रवान कॉम्बिनेशन यह डेवलप करता है और जितना अच्छा चरित्र रखेंगे, जितना ज़्यादा बोल्ड रहेंगे, अपने आप को लेकर मजबूत रहेंगे, उतना ज़्यादा सूर्य आपको मान सम्मान ही नहीं बल्कि जीवन में लगातार समृद्धि प्रगति देते चले जाएंगे आपके नेचर और ये बोल्डनेस और आपके कैरेक्टर के कारण। जब यहाँ से रेखाएं बुध की तरफ झुकती हैं तो कॉन्टैक्ट रिलेशन बनाना हमेशा फ़ायदेमंद होता है, हर कोई काम आता हुआ देखने को यहाँ पर मिलता है। मरकरी के ऊपर मल्टीपल लाइंस आपको अट्रैक्टिव नेचर देगी, बिजनेस लक सेंस ये सारी चीज़ें भी देगी, लेकिन फर्स्ट कंसर्न जैसे गवर्नमेंट जॉब है तो वहीं पर फिलहाल में फोकस रखिए। ये कॉम्बिनेशन आपको इन्फॉर्मेटिव पर्सनैलिटी डेफिनेटली बनाएगी। हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति फ्लर्टी रोमांटिक नेचर देती है और हृदय रेखा आपकी कुल मिलाकर की स्थिति में ठीक है, लेकिन बहुत सारे इसमें भी द्वीप जैसे आकृति बनते दिखाई दे रहे हैं। एक यहाँ पर द्वीप है, मस्तिष्क रेखा में एक यहाँ पर है और इसके बाद में जीवन रेखा में इस क्षेत्र में भी आप देखेंगे। इस तरह के द्वीप इस बात को दर्शाते हैं कि आपका अपने जीवन पे अच्छा ध्यान नहीं है, डे रूटीन लाइफ आप अच्छे से मेंटेन नहीं कर रहे हैं, समय पर खाना सोना या अपने जीवन को एक सिस्टमेटिकली या डिसिप्लिन में लेकर के जाना, इन सारी चीज़ों की जब कमी होती है तो ये सब आइलैंड बनने शुरू हो जाते हैं जो हेल्थ इश्यूज़ को दर्शाते हैं। जैसे डाइजेशन के रिगार्डिंग प्रॉब्लम आना, माइग्रेन या सर दर्द, इसके अलावा बार बार चीज़ों को भूल जाना, कन्फ्यूजन्स बहुत ज़्यादा होना और हार्ट लाइन पे होने के कारण ब्लड प्रेशर के रिगार्डिंग लेटर एज में शिकायत आना। इन सारी चीज़ों को अगर अच्छा करना है तो अपने आप को शांत एकांतवास में ले जाना, अपने ऊपर जितना हो सके आराम से काम करते चले जाना, जैसे अपने रूटीन लाइफ को अच्छा करना, डाइजेशन का इशू दिखाई देने लग रहा है जो अपकमिंग लाइफ में आपको आ सकता है पेट से रिलेटेड, तो खान पान का रूटीन बहुत अच्छा मेंटेन रखना। इसके बाद में माइंड लाइन का इशू यहाँ पर आ रहा है तो मल्टीटास्किंग नेचर से, मल्टीपल वर्क से, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हाई डिज़ायर से बच करके जो वर्तमान स्थिति में है, जो आप वर्तमान स्थिति में कर सकते हैं, कितना अच्छा कर सकते हैं, इस पर अगर आप ध्यान देंगे तो इन सब की स्थिति धीरे धीरे कर अच्छी होने लगेगी। और मंगल का उपाय आपको निश्चित रूप से भेजा जाएगा, उसके बाद उस उपाय से ये तीनों की जो रेमेडी है वो एक ही बार में होते हुए देखने को मिल जाएगी। इसके बाद में आपकी हृदय रेखा बिल्कुल सीधे गई है, एक जो आपको बहुत ज़्यादा लॉजिकल वर्कोहॉलिक बनाएगी, एक रेखा जुपिटर और सैटर्न के मिड में जा रही है जो रिलेशनशिप मैनेजमेंट आपको अच्छा देगी।
सेंटिमेंटल इमोशनल नेचर रहेगा, लेकिन इमोशंस आपका बैलेंस रहेगा सपोर्टिव लाइन के कारण। और एक दो रेखाएँ जो माइंड लाइन के बिल्कुल समीप जा रही है, ये हड़बड़ी जल्दबाजी आपके व्यक्तित्व में लाएगी। आइलैंड का साइन आपके चाइल्डहुड में बना हुआ है और ये साइन बहुत नॉर्मल है, ये हर किसी, हर दूसरे तीसरे इंसान के जीवन में होता है, जो बचपन में स्ट्रगल, स्ट्रेस, नेगेटिव मेमोरीज देता है। लेकिन इसके बाद में जो माइंड लाइन इंडिपेंडेंट हुई है तो कहीं ना कहीं सेवनटीन एटीन के आसपास से मेंटल स्ट्रेंथ आपका बहुत ज़्यादा बढ़ा है, अपने को लेकर के फोकस कंसर्न जैसी चीज़ें बढ़ी है। एक छोटी आइलैंड का फॉर्मेशन तब भी है जिसके कारण अपने प्लानिंग को आप ट्वेंटी वन टू तक एग्जीक्यूट नहीं कर पाते थे, लेकिन उसके बाद से जो जो प्लानिंग एग्जीक्यूट कर रहे हैं सीरियसली उन सारी चीज़ों में सफलता ट्वेंटी फोर और उसके बाद से मिलता जा रहा है। अभी आइलैंड का जो कॉम्बिनेशन है ये करियर के रिगार्डिंग ज़्यादा आपको सोचने पर मजबूर कर रहा है। बिल्कुल नहीं सोचना है, जितना हो सके लगातार आपको मेहनत करनी है, पढ़ाई करनी है। शनि मानसिक तनाव देते हैं इसीलिए ताकि आप अपने ऊपर मेहनत कर सके, काम कर सकें, अपनी जो क्वालिटीज़ हैं उन्हें निखार सकें। ये प्रेशर से अगर नहीं गुजरे आप तो आगे चल के बड़ी चीज़ें नहीं मिलेगी। तो इसका यूटिलाइजेशन करना है। बहुत ज़्यादा भागा दौड़ी, बिखराव और भ्रम में रहने के बजाय रियलिटी में और जितना एफर्ट हो सके एक पर्टिकुलर टास्क में डालना है। तो 28 तक आते आते आपकी लाइफ में सक्सेस या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्लैरिटी, ये सभी कुछ हो जाएगा जो मंगल रेमेडी से भी आपको होने वाला है। फिर मस्तिष्क रेखा आपकी बिल्कुल सीधे गई है, जो मेंटली बहुत स्ट्रांग रखती है व्यक्ति को और इसके बाद में मेमोरी शार्प देती है। जितना ज़्यादा पढ़ाई लिखाई अध्ययन करते हैं उतना ज़्यादा मेंटल स्ट्रेंथ बढ़ता है और माइंड लाइन पैसा बहुत ज़्यादा इस तरीके का कमा के देता है। इसलिए पढ़ाई से भागना नहीं है। और दूसरा यहाँ पर आकर के मल्टीपल कॉम्बिनेशंस आ रहे हैं, तो होता आपके साथ ये है कि आप पहले तो बहुत सारी चीज़ें डिसाइड कर लेते हैं कि इसी तरह से कोई भी काम करना है या निर्णय लेना है, पर एंड में आकर के आप पूरे के पूरे उलझ जाते हैं और अपने सोच के विरुद्ध ही अत्यधिक काम कर जाते हैं। जैसे जिस विषय में आपने ठाना है कि ये तो बिल्कुल नहीं करना है, लेकिन कुछ समय परिस्थिति के बाद में आप वही काम करते हुए पाए जाएँगे, क्योंकि इस तरीके का एंड में माइंड लाइन व्यक्ति को कभी भी बहुत ज़्यादा कमिटेड अपने डिसीज़न या प्लानिंग के लिए होने नहीं देता। इसलिए आप जैसे जातकों को कभी किसी से कमिटमेंट करना ही नहीं चाहिए, कभी बहुत ज़्यादा प्लानिंग करके काम करना ही नहीं चाहिए। जो प्रेजेंट है उस पर ध्यान दीजिए, वो जितना अच्छा हो सके करना चाहिए, क्योंकि इस तरह का माइंड लाइन एंड में जाकर के मल्टीपल टास्क में इन्वॉल्व करता है, मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग देता है, जो हमने सूर्य पे भी देखा। तो इसीलिए आपको इन सारी चीज़ों से बचना चाहिए। आउटर मार्स पे सीधी खड़ी रेखाएँ शत्रुहंता योग का निर्माण करती है। जीवन में जो भी आपके शत्रु बनेंगे, जिस भी तरह का आपको रोग हो जाए, या जिस भी तरह का आपके ऊपर ऋण चढ़ जाए, वो सब के सब खत्म हो जाएगा। इतना मजबूत बाहरी मंगल जब होता है तो दुश्मन, किसी तरह की बीमारी, बाकी कोई चीज़ लंबी टिक नहीं पाती। बस ईश्वर के ऊपर सारी चीज़ों को छोड़ना होता है बस। बाकी मस्तिष्क रेखा की स्थिति बहुत अच्छी हो रही है तो आगे चलकर उतना मानसिक तनाव, नकारात्मकता जीवन में निश्चित रूप से नहीं आएगा। और बहुत सारी रेखाएं सूर्य बुध की तरफ जा रही हैं, तो अभी आपके जीवन में अब और मेहनत करना और ज़्यादा डिसिप्लिन लाना ज़रूरी है, तब जा कर के ये सब रेखाएं सफलता दे सकेगी। बहुत सारी आपके हथेली में राहु की रेखाएं मौजूद हैं जो चिंतात्मक स्वभाव देती है। रहते रहते ध्यान मन भटकना, डर भय आना, फ्यूचर को लेकर के स्ट्रेस आ जाना, खोने का डर होना, ये सारी चीज़ों से आपको दूर हटना ज़रूरी है। इसीलिए मंगल की बार बार बात की जा रही है, क्योंकि मंगल जब बल देना शुरू करते हैं तब चिंता अपने आप खत्म होना या चिंता मुक्त जीवन शैली होना शुरू हो जाता है। जीवन रेखा से एक रेखा बाहर गई है बहुत अर्ली एज में, तो बर्थ प्लेस से दूर आपके सेटल्ड होने के चांसेस, सक्सेस या जॉब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। लेकिन आप अपने फैमिली को पूरा संभाल के चलेंगे, फैमिली को लेकर के डिवोशन डेडिकेशन आपका बहुत है। जब भी शुक्र की तरफ जीवन रेखा झुकती है तो ऐसे जातक अपने जीवन में अपने परिवार के लिए कोई सेक्रीफाइस करने से पीछे नहीं हटते और अपने परिवार की स्थिति को बहुत ऊपर उठा उठा देते हैं। तो ये लंबी आयु और परिवार को सुख देने के संपूर्ण योगों को दर्शा रहा है। प्रोग्रेस लाइन आपके हथेली में करेक्ट 28 9 से निकल रहा है, तो मैरिज के इर्द गिर्द ही जॉब और मैरिज एवं बहुत ज़्यादा सक्सेस, प्रॉपर्टी बिल्ड करने के अच्छे खासे योगास आपके पाम में डेवलप होते दिखाई दे रहे हैं। शुक्र की स्थिति अच्छी है, बहुत सारी आड़ी रेखाएं अभी यहाँ मौजूद हैं। अच्छी बात यह है कि जीवन रेखा के निकट नहीं है, तो इतनी भी चिंताएं नहीं कभी रहने वाली है घर परिवार को लेकर या दाम्पत्य जीवन को लेकर के जीवन अफेक्ट हो। सीधी खड़ी रेखाएं आपको प्यार करने वाले लोग, आपको लेकर के समर्पित होने वाले लोगों को बढ़ाएगा। और फिश सिंबल जैसे साइन यहाँ डेवलप अभी होना शुरू हो रहे हैं, यहाँ एक है, दूसरा इधर हो रहा है, तो ये समय के साथ और स्ट्रांगली डेवलप होगा, जो मोक्ष मुक्ति की योग को निर्मित करेगा। चंद्र आपका बहुत अच्छा और यूनिक है, ट्रैवलिंग करना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। खान पान से रिलेटेड काम में भी सफलताएं इन फ्यूचर आगे चल के, साइड वर्क बिजनेस करना हो तो इसके रिगार्डिंग कर सकते हैं। रिसर्च में आपका माइंड अच्छा लगेगा। टैलेंट इंटरेस्ट को डेफिनेटली निखारें और हमेशा ये इस तरीके का चंद्र क्यूरियोसिटी देता है, हर विषय को जानने की आदत यह कॉम्बिनेशन देता है। ट्रैवलिंग के द्वारा मेंटल पीस हैप्पीनेस आते रहेगा, इसलिए वॉक पर हमेशा जाना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। मरकरी लाइन बहुत सारी निकल रही हैं, तो ये मल्टीपल टैलेंट के ऊपर काम करने पर आपको लेकर के जाएगी, जैसे मल्टीपल लर्निंग्स देना। लेकिन जब भी मरकरी लाइन लक लाइन को टच होती है तो most probably earning capability increase करती है। तो ये सब कुछ समय आपके लाइफ में 28 के बाद आना है। पैसा कभी भी रुकना नहीं है, लेकिन इन्वेस्टमेंट के द्वारा, प्रॉपर्टीज़ के द्वारा बहुत ज़्यादा पैसा या वेल्थ आपके लाइफ में डेफिनेटली रहने वाला है।
लेफ्ट पाम में हम देखेंगे तो सूर्य के क्षेत्र के ऊपर में एक छोटे से स्टार का कॉम्बिनेशन डेवलप होता दिखाई दे रहा है। टैलेंट के द्वारा नेम रिस्पेक्ट पाने के योग, स्क्वायर के साइन के अतिरिक्त घटना से बार बार बचने के योग और ओल्ड एज में बहुत ज़्यादा कंफर्ट और लंबी आयु के योग यह दे रहे हैं। दोनों हथेली में माइंड लाइन के इर्द गिर्द से ही लक लाइन निकली है तो अपने खुद के बुद्धि, विवेक, ज्ञान के बलबूते पर सभी तरह के किए गए काम में लाभ मिलेगा और इन फ्यूचर मछली जैसा चिन्ह दोनों हथेली में मस्तिष्क रेखा में बन सकता है, जो कि आपके राइटिंग स्किल्स, टैलेंट या किसी भी तरह से लेखन कार्य के द्वारा बहुत ज़्यादा सफलता देने वाला है। जो भी व्यक्ति अपने खुद के स्तर पे बड़ा काम कर पाते हैं, इस दुनिया को दे पाते हैं, तो इस कंडीशन में अपने टैलेंट को निखारना और उस पर काम करना यह आपके जीवन में कहीं ना कहीं लिखा है और इसीलिए आपके माइंड लाइन के एंड में मल्टीपल लाइंस आ रही है, यही कहीं ना कहीं पॉजिटिव साइन में कन्वर्ट होगी कुछ समय के बाद। इसके बाद में आपके पार्टनर बहुत सपोर्टिव होने वाले, क्योंकि शुक्र से जब मरकरी या लक लाइन निकलती है तो पार्टनर काम में इन्वॉल्व होते हैं या आपको इन्वॉल्व करा लेते हैं अपने काम में, बिजनेस में, तो ये अर्निंग्स के लिए, सक्सेस के लिए अच्छा है। बहुत सारी वरीज लाइन सेंसिटिविटी दे रही है, थोड़ा सा प्रैक्टिकल, लॉजिकल और बहुत ज़्यादा स्थिर शांत होना, ये सब मेडिटेशन के द्वारा ईजिली आ जाता है। ये चीज़ करना और डेली मंदिर जाना, धार्मिक यात्रा करना, माता-पिता के लिए सेवा भाव रखना, ये सब कुछ आपके भाग्य को बढ़ा देगा। आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। तब तक अपना ध्यान रखें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।